आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार भारत जोड़ो यात्रा के दौरान मुलाइम सिंग यादो को दी गई सिर्धानजली चित्रदुल में हुई शोक सभा मुलाइम सिंग यादो के अंतियम संस्कार में शामिलोंगे सीम योगी अधितनात आजी रवाना होंगे सैफ़ाई ममता बनरजी नी मुलाइम के निधन पर जटाय दुख शरत पावान नी भी ब्यक्त किया शोक नवश्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी यादो वक्त हो चुका है उतरपदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर खबर और एया से हैजांजीली को अलग पहचान देनी वाली सपा सरंग्चिक मुलाइम सिंग्यादो को आज सुबा 82 साल के उम्र में निधन हो गया विदुना निवासियों ने बताय कि नेता जी ने ग्रामिडों के विकास और कारेकरताओं का हमीशा पूरा सहियो किया है मुलाइम सिंग्यादो के साडू प्रमोध गुपता ने कहा कि हमारे पिता के समान बड़े भाई आज हमारे बीच नहीं रहे तो वही नेता जी निके निधन पर विदुना के लोगों की आँखों में आसू रुखने का नाम नहीं ले रहा है माननी मुलाइम सिंग्यादे हमारे पिता के समान थे मैं इसे चोटे परवार में पैदा हुआ थे ना राजनीद नहीं कर सकता था माननी मुनायम सीही ने मुझे चलना सखाया राजनीद में आगे बढ़ाया और प्रदेश इस्तर पर हमारी राजनीद करवाई पूरा स्रच्छ दिया नगर पंचाज चेर्मेन बनाया बिगुना में मुझे जो है दिनायक बनाया उससे जाना क्या हो सकता था अलिगर्डबी बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक एवं जन्मिदाता बहुजन नाइप मानिवर श्री काशी राम साहब के सोलावे पर निर्वार दिवस पोड़िती थी में अलिगर्ड की जीटी रोड इस्तर समराट लॉज में मनाया जा रहा है जहां पर हाजारों की तादाब में कारकरताओं और समर्थ को लेकर महापर मुहमद वरुकान अपने कारयायलों को समराट लॉज पहुचे लॉज में भहुजन समाज पार्टी के नेता सूरज सिंग, रणवीर सिंग, कश्यप, पुर्वमंत्री राजवीर सिंग ने सभी का करताओं और बहुजन समाज पार्टी के नेताओं को संबोधित किया और मानेनी काशी राम जी के उपलब्धी के बारे में बताया प्रणाओं परोड़ों बानी बहंजी के साथ हैं और बानी बहंजी आप सब के वांज समान साइवान के लिए समान इस्ताथियों दर्लाग बहनत करने का काम कर रही है दोस्तों साथ ही रोगों मैं तही दिन से आपकर शुबूर दानू महराजगन जिले में इल मिनादू नभी के मौके पर जुलूस निकाले गए महराजगन सहित सभी शहरों में भबे जुलूस निकाला गया इस मौके पर काजी ए शुरस समय बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे जुलूस में मौहमद्या में गंगा जमुनी तहजीब वा आपसी चारे भाई के साथ निकाला गया जुलूस में मौसलिम धर्मों के लोगोनी शिर्कत की माजीदों को फुल जालों से सजाए गया बाई मैं आपकी टीम को और आपके चैनल को यह बाराभु लोग शरीप का जुलूस जो निकला हुआ है इसके मात्यम से और अपने तमाम मौसलिम भाईयों और हिंदु भाईयों के मात्यम से आपका शुक्रिया अदा करते हैं आपकी टीम का आपका यह मैं अन्मार अहमद हूँ इस मदरसे का एक अधना सा मुलाजिम हूँ नौकर हूँ आप सब का नौकर हूँ एक दिनी एतवार से यह जुलूस हमारे मदरसे के गराउंड से और कस्बे के मुख्तलिप गलियों से निकला है अलीगड में भारी बारिश के बीच इल मिलादो नभी के मौके पर हर जगा जुलूस निकाला गया वहीं मुसलिम समाज के लोगों ने पैगंबर मुहमद साहब का योमी पैदाईश दिवस मनाया इलाके में मनाये गया जलसे में लोगों ने कहा कि हम अपनी नभी की शान में दुआ करते हैं हाफिज अन्वर हुसेन ने बताए कि आज हम लोगों ने जुलूस निकाला है हम लोग हुजूर पैगंबर मुहमद साहब की उम्मत में हैं मौलाना अक्मल रजा ने बताए कि आज लोग इद मिलादु नभी का पर्वो मना रहे हैं पैदाईश है जश्टन इद मिलादु नभी हम लोग मना रहे हैं हम आले में कि लिखने मना आके जश्टन मनाती हैं कि तमाम लोग आपस में मौभवट पैदा करें उस दिख़्यात परमाया कि तमाम लोग मुसलमान, हिंडू असाफ मुसलमान भाई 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 थे हैं सब एक ऊसात्थ मौभवत के साथ पेशाई ुचाई जानकी पुरम गॉर्डन में डियाओं इस्थित अभिनो कॉलेज के पास लगे ट्रांसफार्मर पर अकाशिय बिजले गिरने से बड़ा धमाका हो गया धमाका इतनी तेश था कि आसपास के लोग इस धमाके से सहम गए पर किसी के घाल होने के सम्मद में जानकारी नहीं है तेयर ही जलने लगिए कडा विजले लिए किसी को छो पूर्ट कुछ नहीं लगाए अच्छा फिर उसके बाद किया हुआ जल गया अच्छा बदला जा रहा है और किसी को चोटोट कुछ नहीं लगी है खाले हो है पर टान्सफार्मर पर वक्ता भाया खबर कानपूर से है जहां 18 घंटे से लगतार जारी बारिश के कारण पुरा शहर जलमग नहों गया साथी यतीम खाना और साइकल मार्केट के दुर जरजर मकान जमी दोच हो गये वहीं इस हासे में किसी के घाल होनी की जानकारी नहीं मिली बतादे कि मौसम विभाग ने लख के निट देश भी जारी किये हैं खबर हडोई से है जहां बाइक चालक राजपाल सुरासिर नात मंदिर दशन के लिए जा रहे थे तब ही उनकी बाइक में शॉर्ट सर्किट के चलते आग लग गई जिसके बाद रहगीरों की मदश से आग पर काबू पाये गया अब तक ब खबर फरीदाबास से है जहां पर युवक को रास्ते में रोकर कुछ बदमाशों ने चाकू से पिट में चाकू घोपा दरसल हिमादपूर से युवक अपनी नानी के घर से लोट रहा था तब ही उस पर हमला कर दिया गया घायल युवक को दिली के ट्रामा सेंटर रेफर क कि आ गया है खबर और आया से है जहां पर लागातार हो रही बारिश का फायदा उठाकर आग्या चोरों ने चार्ट दुकानों के शटर का ताला तोड़ा और लाखों रुपे की चोरी की घटना को अंज्राम दिया इस घटना के बाद वैपार मंदल के नेताओं और वैपा पर आंदोलन की चेताओं ने दी है बैपार मंदल के जुला दक्ष बबलू बाच पहीं में बताया है कि पहले भी कई बार चोरी की घटनाई हुई है लेकिन कोई कारिवाही नहीं हुई पुलिस के आला दिरकारी भी मौके पर पहुंचे इसके लाग और वी दुकानों चोर पर आप दो दुकानों का दो शटर है शटर के साइट से जो जगा होती है वाहां से शट बेज़ा लगकी और धोड़ा खोला गया है और काफी कम जगा के अंदर जाटेव में घटना का रिखती गई है अंदर जो गुल्लक वोते जिसमें सम पैसा रखते हैं कल वैसे दुका कि तना निक्सान हुआ है किस चीज की दुकान आपकी है किस चीज की दुकान आपकी है को जिया बलाम को जोबना दुखते हैं हम से अधकारीया उपर को संबार करना चाहिए लात में बारा किया दुख गुद रहा हो वो बना आदमी हो या पावी हो गुंडा हो लबंगा हो और खौब तभी पैदा होगा जब ये टौका टांकी होगी और रया में दो दिन से लगतार हो रही बारिश के बाद एक बड़ा हासा हो गया दर असल कच्ची दिवार के गिरजाने से दिवार के अंदर एक ही परिवार के चाल लोग दब गए लोगों की चीक पुकार सुनकर ग्रामीडों में अफरात तफ्री का मौहल बन गया आनन फानन में लोगों को बाहर निकाला एक व्रिद मैला के मौके पर ही मौत हो गई और तीन लोग कम भी रूप से खायल हो गए जानकारी मिलने पर पोलिस निकाल को इस्पितार में भरती कराया वहीं मौके पर जलादी कारी एडिशनल स्पी सही तमाम जनपत का फोर्स पहुंचा वहाँ पर गिर गई उसमें उनकी रिष्टेदारी में आई उनकी बुवा जो है उनकी डेथ हो गई जिनके सत्तर वर्स के हांस पास उम्र है और तीन लोग सचिन बबली और शिवानी दस वर्स पचीस वर्स चानिस वर्स ऐसे एज है वो हलका फुलका चोट लगी है ज्यादा गंबिन उनको रेस्क्यू करके आस्पिटल पहुचा दिया गया उनका इलाज चल रहा है उनको कोई कत्रा नहीं है और बॉडी को कुछ मार्टम के लिए भेजा गया है खबर अलिगर से है जहां शांती निकेतन बिजली घर में लगातार हो रही बारिश के कारण बिजली घर पूरा चलमग न हो गया जिसकी वज़े से जनपत में 24 खंटे से बिजली की समस्या से होकर घुशना पड़ रहा है साथी बिजली विवाग के अधिकारियों ने बताय की पानी निकलवाने का काम तेजी से किया जारह है जसके बाद जल्दी बिजली सप्लाई चालू की जाएगी यहां का एरिया पूरा जो नीचा है यहां पूरे एरिया में पानी आ गया पूरा एरिया का वोटर लेवल जादा होने से वो बिजली घर के अंदर तो गुसाया इसके वैसे पूरा विजली घरा पानी ने तो हमारा इस्टाप खुदी निकलता है अब दोप्यर बाद जादा पानी आया है तब बंध हूए ठीक है और कंटोर रूम में करी-करी एक से सवा फुट पानी अंदर आ गया था पूरे बेजीगर में पानी बढ़ा पूरे चेतर पानी अंदर आया था वेलीगर में रोकने की बहुत कोशिश की गई थी परंतु पा अलिगर से जा नाबालिक लड़के के साथ कुछ दबंग लड़कों ने खाली कमरी में ले जाकर उसके साथ दुशकर्म किया. साथी किसी इसे घटना की शिकायत करनी पेज़ां से मानी की धंकी दी। तो वही नाबालिक के परिवार जनोंगे नाबालिक फैर टील अब एक बच्चा लेकर आये थी पुलीस को जिसका कम्प्लेन था कि उनके साथ कोई चीडखाने हुई है जिसका हमने जो है मलखान सी में आंत्रिक इंटर्नल एक्जामेशन के लिए उनको रिफर कर दिया है खबर बदायू से हैं जहानलागतार बारिशोनी के कारण पूरी गाउं में बार जैसे हाला थे वही ग्रामिडों ने बताया कि बार की वज़े से हजरत पूर्मार्ग पूरी तरह से बाधित हो गया है जसके वज़े से आवा गर्मन में काफित दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है साती ग्रामिडों ने कहा कि बारिश की वज़े से उनकी सारी फसली नस्ट हो गई है पर अभी तक प्रशासन की तरफ से कोई सहायता नहीं दी गई है फिलहार के लिए उतरपदेश की खबरों में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम ठीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार